नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड विधानसभा का मानसून सत्र आज से सुरक्षा में 600 जवान रहेंगे तैनात। झारखंड विधानसभा का मानसून सत्र 28 जुलाई से शुरू हो रहा है। सत्र को लेकर रांची पुलिस के द्वारा सुरक्षा की तैयारियां पूरी कर ली गई है। विधानसभा सत्र के दौरान 600 से ज़्यादा पुलिसकर्मी सड़क से लेकर सदन तक सुरक्षा में तैनात रहेंगे। विधानसभा सत्र को लेकर मेकन चौक से विधानसभा तक दो दर्जन से ज़्यादा बैरिकेडिंग की गई है। बता दें, विधानसभा के मानसून सत्र को लेकर पुलिस ने अपनी सुरक्षा की तैयारियों को पुख्ता किया है। अनुमान लगाया जा रहा है कि विधानसभा का मानसून सत्र हंगामेदार हो सकता है। कई मामलों को लेकर विधानसभा घेराव के कार्यक्रम भी पूर्व में निर्धारित हैं। विधानसभा के भीतर और बाहर कई मुद्दों को लेकर हंगामा और गिर हो सकता है। ऐसे में पुलिस के द्वारा विधानसभा सत्र के दौरान सुरक्षा व्यवस्था चाक चौबंद रहे, इसके लिए पूरे परिसर में चार लेयर की सुरक्षा चक्र की व्यवस्था की गई है। बता दें 600 जवान के साथ साथ 15 इंस्पेक्टर और 6 डीएसपी रैंक के अधिकारी भी सुरक्षा की निगरानी करेंगे। वहीं सत्र के दौरान विधानसभा और उसके आसपास के क्षेत्र में भी सुरक्षा की चौक चौबंद व्यवस्था की जा रही है। सुभाष मुंडा मर्डर को लेकर पुलिस मुख्यालय बेहद गंभीर। माकपा नेता सुभाष मुंडा के हत्याकांड को लेकर पुलिस मुख्यालय बेहद ही गंभीर है। मुख्यालय की तरफ से रांची डीआईजी और एसएसपी को स्पष्ट निर्देश दिया गया है कि वह जल्द से जल्द सुभाष हत्याकांड में शामिल अपराधियों को सलाखों के पीछे पहुंचाए। वहीं दूसरी तरफ सुभाष मुंडा के हत्या के विरोध में राजधानी के ग्रामीण और कुछ शहरी इलाकों में सुबह से लेकर दोपहर तक हंगामा होता रहा। झारखंड पुलिस के प्रवक्ता सह आईजी अभियान अमोल होमकर ने बताया है कि माकपा नेता सुभाष मुंडा के हत्याकांड को सुलझाने के लिए एसआईटी का भी गठन किया गया है। एसआईटी को रांची के सिटी एसपी लीड कर रहे हैं। टीम में हेडक्वार्टर दो डीएसपी साइबर, रातू थाना प्रभारी, नगरी थाना प्रभारी सहित कई पुलिसकर्मियों को शामिल किया गया है। मणिपुर के मुद्दे पर झारखंड विधानसभा में हंगामे के आसार। झारखंड विधानसभा के मानसून सत्र से पहले कांग्रेस विधायक दल की बैठक में मणिपुर की घटना चर्चा के केंद्र में रही है। पार्टी की महिला विधायक दीपिका पांडे सिंह, पूर्णिमा नीरज सिंह, शिल्पा नेहा तिर्की और अंबा प्रसाद ने एक मत से कहा है कि मानसून सत्र के दौरान गंभीरता से मणिपुर की स्थिति और वहां की कुकी समुदाय की आदिवासी महिलाओं के साथ घटी घटना पर निंदा प्रस्ताव लाया जाएगा। विधायक दल की बैठक के दौरान इस मुद्दे पर यह सहमति बनी कि मानसून सत्र के पहले ही दिन सदन के बाहर सभी कांग्रेस विधायक धरने पर बैठेंगे। इसके जरिए सभी मणिपुर की घटना की निंदा के साथ साथ केंद्र और मणिपुर सरकार की चुप्पी विरोध करेंगे। बता दें, कांग्रेस विधायक दल की बैठक समाप्त होने के बाद विधायक दल के नेता और संसदीय कार्य मंत्री आलमगीर आलम ने मीडिया से बातचीत की। उन्होंने कहा है कि आज की बैठक में शामिल सभी कांग्रेस विधायक ने पिछले दिनों राजभवन से वापस कर दिए गए मॉब लिंचिंग विधेयक, ओबीसी आरक्षण विधेयक और उन्नीस सौ बत्तीस खतियान आधारित स्थानीय नीति विधेयक को फिर से सदन से पारित कराकर राजभवन भेजने पर सहमति जताई है।
मुहर्रम को लेकर राज्य भर में सुरक्षा बलों की तैनाती। झारखंड पुलिस मुख्यालय ने मुहर्रम को लेकर राज्य भर में सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए हैं। राज्य के सभी संवेदनशील जिलों में अतिरिक्त पुलिस बल की तैनाती की जा रही है। वहीं सोशल मीडिया पर नजर रखने के लिए जिलों में विशेष तैयारियां की गई है। झारखंड पुलिस के प्रवक्ता सह आईजी अभियान अमोल वी होमकर ने बताया है कि वैसे जगहों पर जहां पूर्व में सांप्रदायिक घटनाएं हुई है, खासकर Ranchi, जमशेदपुर, पलामू, बोकारो, गिरिडीह, लोहरदगा, हजारीबाग में अतिरिक्त बलों की तैनाती की गई है। इन जिलों में विशेष सतर्कता बरतने का आदेश भी जिलों के एसपी को दिया गया है। आईजी अभियान ने बताया है कि सभी जिलों में शांति समिति की बैठक कर वॉलेंटियर चिन्हित किए गए हैं। असामाजिक तत्वों के खिलाफ निरोधात्मक कार्रवाई की जा रही है। थानों में बॉन्ड भरने की प्रक्रिया भी की जा रही है। वहीं संवेदनशील जगहों पर इलेक्ट्रॉनिक सर्विस लाइन्स भी रखा जा रहा है। पानी में डूबने से मरने वाले छह बच्चों के आश्रितों को मिलेंगे चार चार लाख रुपए। पलामू जिले के चैनपुर एवं सदर मेदिनीनगर अंचल अंतर्गत पानी में डूबने से मरने वाले छह बच्चों के आश्रितों को चार चार लाख रुपए दिए जाएंगे। डीसी अंजनेयुलु दोड्डे ने गुरुवार को इसकी स्वीकृति दे दी है। डीसी ने अंचलों से प्राप्त अभिलेखों पर स्वीकृति प्रदान करते हुए गृह कारा एवं आपदा प्रबंधन विभाग से आवंटन प्राप्त होते ही सभी मृतक के आश्रितों को सहायता राशि की भुगतान करने का निर्देश दिया है। वहीं विदित हो कि चैनपुर अंचल अंतर्गत उलडंडा गांव निवासी अवधेश उरांव की पुत्री अर्चना कुमारी एवं आराधना कुमारी मुंडा की पुत्री सलमी कुमारी तथा मुकेश खाखा के पुत्री छाया खाखा का निधन एक ही दिन 20 जुलाई 2023 को स्कूल के पीछे आहर में डूबने से हो गई थी। भारतीय वायुसेना में अग्निवीर वायु बनने का मौका। भारतीय वायुसेना ने 2024 के अग्निवीर वायु में भर्ती की तिथि की घोषणा कर दी है। भर्ती के लिए रजिस्ट्रेशन गुरुवार से शुरू हो गया है। 17 अगस्त रजिस्ट्रेशन करने की अंतिम तिथि निर्धारित की गई है। इसकी भर्ती के लिए ऑनलाइन परीक्षा 13 अक्टूबर से शुरू होगी। बता दें, भर्ती से संबंधित अधिसूचना आधिकारिक वेबसाइट पर जारी कर दिया गया है। 27 जून 2003 से 27 दिसंबर 2006 तक जन्मे उम्मीदवार भारतीय वायुसेना के अग्निवीर वायु भर्ती के लिए आवेदन कर सकते हैं। इसी के अनुरूप अग्निवीर वायु में भर्ती के लिए अभ्यर्थियों की आयु की गणना होगी। शैक्षणिक योग्यता के अंतर्गत बारहवीं कक्षा या इसके समकक्ष परीक्षा विज्ञान संकाय में गणित, भौतिकी और अंग्रेजी विषय के साथ एवं कला तथा वाणिज्य संकाय में किसी भी विषय के साथ पचास फीसदी अंकों के साथ उत्तीर्ण हो। नेतरहाट आवासीय विद्यालय में दाखिला के लिए आवेदन प्रक्रिया जारी। नेतरहाट आवासीय विद्यालय में सत्र 2023-24 दाखिला के लिए आवेदन की प्रक्रिया जारी है। कक्षा छः में नामांकन के लिए इच्छुक छात्र 31 अगस्त 2023 तक आवेदन कर सकते हैं। एडमिशन प्रवेश परीक्षा के आधार पर ही होगा। बता दें, कुल 100 छात्रों का चयन किया जाना है। इसमें चयनित छात्र बारहवीं तक की पढ़ाई सीबीएसई बोर्ड के माध्यम से कर सकेंगे। हालांकि चयन से पहले छात्रों को मेडिकल टेस्ट से भी गुजरना होगा। इस परीक्षा में शामिल होने के लिए छात्र की उम्र अधिकतम 10 से लेकर 12 साल के बीच होनी चाहिए। साथ ही वे पाँचवीं पास हो।
आवेदन ऑनलाइन व ऑफलाइन दोनों ही मोड में जमा करने होंगे। Hemant सरकार खतियान आधारित स्थानीय नीति विधेयक फिर लाएगी विधानसभा पटल पर। झारखंड के तत्कालीन राज्यपाल द्वारा स्थानीय व्यक्तियों की झारखंड परिभाषा और ऐसे स्थानीय व्यक्तियों को परिणामी सामाजिक, संस्कृति और अन्य लाभ प्रदान करने के लिए विधेयक 2022, भीड़ हिंसा और मॉब लिंचिंग निवारण विधेयक 2021 एवं पिछड़े वर्गों के लिए सरकारी नौकरियों में आरक्षण की सीमा सत्ताईस प्रतिशत करने संबंधी विधेयक को वापस करने के बाद राज्य सरकार फिर इस विषय की गंभीरता को देखते हुए विधेयक को विधानसभा के पटल पर रखने की योजना पर कार्य कर रही है। राज्यपाल सचिवालय द्वारा लौटाए गए विधेयकों को भारत के संविधान के अनुच्छेद 200 एवं झारखंड विधानसभा की प्रक्रिया तथा कार्य संचालन के नियम अंठानवे एक के तहत राज्यपाल के संदेश के साथ राज्य सरकार एवं विधानसभा को उपलब्ध कराए जाने का अनुरोध राज्यपाल सचिवालय से किया है। बता दें, झारखंड की हेमंत सोरेन सरकार जनहित में खतियान आधारित स्थानीय नीति, ओबीसी आरक्षण और मॉब लिंचिंग निवारण विधेयक फिर विधानसभा के पटल पर लाएगी। माकपा नेता सुभाष मुंडा को श्रद्धांजलि देने पहुँचे बाबूलाल मरांडी। झारखंड में माकपा नेता सुभाष मुंडा को श्रद्धांजलि देने के लिए भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी भी पहुँचे। उन्होंने उनकी हत्या को अपराधियों का दुस्साहस बताते हुए कहा है कि अपराधियों का मनोबल बढ़ा हुआ है। राज्य सरकार विधि व्यवस्था बनाए रखने में विफल साबित हुई है। उन्होंने ट्वीट कर सीएम सोरेन से अपराधियों के खिलाफ एक्शन लेते हुए गिरफ्तारी की मांग की है। सुभाष मुंडा की हत्या के विरोध में सड़क जाम। झारखंड में बीती शाम राजधानी रांची के दाला दिल्ली चौक के समीप सीपीआईएम नेता सुभाष मुंडा की नकाबपोश अपराधियों ने गोली मारकर हत्या कर दी। इसके विरोध में गुरुवार को सीपीआईएम सहित तमाम आदिवासी संगठनों ने एनएच तेईस रांची गुमला मुख्य मार्ग पर भरनों के ब्लॉक चौक के समीप लगभग 10 मिनट के लिए सड़क को जाम कर दिया। साथ ही आक्रोशितों ने सुभाष मुंडा के हत्या के विरोध में पुलिस प्रशासन के खिलाफ जमकर नारेबाजी की है। पश्चिमी सिंहभूम में भाकपा माओवादी नक्सली संगठन ने लगाए बैनर पोस्टर। पश्चिमी सिंहभूम जिले के नक्सल प्रभावित तोनुआ थाना क्षेत्र में भाकपा माओवादी नक्सली संगठन द्वारा बुधवार देर रात बैनर और पोस्टर लगाया गया। इस घटना के बाद से क्षेत्र में दहशत है। बता दें कि पिछले कई दिनों से पुलिस द्वारा नक्सलियों के खिलाफ पश्चिमी सिंहभूम जिले में अभियान चलाया जा रहा है। पुलिस के अभियान के दौरान नक्सलियों की पोस्टरबाजी होने से कई तरह का सवाल उठ रहे। हालाँकि पुलिस की लगातार कार्रवाई से नक्सली बैकफुट पर चले गए थे, लेकिन भाकपा माओवादी द्वारा बुधवार की रात सोनुआ थाना के सोनुआ लोजो मुख्य मार्ग के जोड़ा पोखर चौक के समीप नक्सली द्वारा पोस्टरबाजी और बैनर टांग कर एक बार फिर अपनी उपस्थिति दर्ज कराई गई। सूचना के बाद पुलिस ने गुरुवार सुबह पोस्टर और बैनर को जब्त कर लिया है।
सुभाष मुंडा हत्याकांड विरोध में सड़क पर उतरे वाम दल। सीपीएम नेता व हटिया विधानसभा क्षेत्र के युवा चेहरा सुभाष मुंडा हत्याकांड के खिलाफ गुरुवार को सीपीआईएमएल व सीपीआई समेत अन्य आदिवासी संगठनों ने सड़क पर उतरकर विरोध प्रदर्शन किया और अपराधियों की अविलंब गिरफ्तारी की मांग की। आपको बता दें कि इस मामले में लापरवाही बरतने के आरोप में नगड़ी थाना प्रभारी को सस्पेंड भी कर दिया गया है और रोहित कुमार को नया थाना प्रभारी बनाया गया। इस मामले की जांच के लिए एसआईटी गठित की गई है। झारखंड के डीजीपी अजय कुमार सिंह ने Ranchi के एसएसपी व एसआईटी को अविलंब कार्रवाई कर अपराधियों को जल्द से जल्द गिरफ्तार करने का निर्देश दिया। झारखंड में 31 जुलाई तक बारिश का अलर्ट जारी। मौसम विभाग ने झारखंड के कई जिलों के लिए 29 जुलाई से लेकर 31 जुलाई तक भारी बारिश का अलर्ट जारी किया है। भारत मौसम विज्ञान केंद्र के Ranchi स्थित मौसम केंद्र ने बृहस्पतिवार को स्पेशल बुलेटिन जारी करके कहा है कि सूबे के कई जिलों में तीन दिनों तक भारी बारिश होगी। बुलेटिन के मुताबिक 29 जुलाई को प्रदेश के पश्चिमी भाग में कहीं-कहीं भारी वर्षा होने की संभावना है। वहीं मौसम केंद्र के अलर्ट के मुताबिक 30 जुलाई को झारखंड के पश्चिमी और निकटवर्ती मध्य भागों में कहीं-कहीं भारी वर्षा होगी। इसके अगले दिन 31 जुलाई को दक्षिणी तथा मध्य भागों में कुछ जगहों पर भारी वर्षा होने की संभावना है। इसी दौरान लोगों के बेहद सतर्क और सावधान रहने की सलाह भी मौसम विभाग की ओर से दी गई है। शिकारीपाड़ा के पूर्व विधायक डेविड मुर्मू का निधन। dumka के शिकारीपाड़ा विधानसभा से तीन बार विधायक रहे डेविड मुर्मू का पचासी वर्ष की अवस्था में काठीकुंडा के चंद्रपुरा स्थित आवास में गुरुवार शाम चार बजे निधन हो गया। दिवंगत डेविड मुर्मू मूल रूप से काठीकुंड प्रखंड की बड़तल्ला पंचायत के बलिया गांव के रहने वाले थे। बता दें, श्री मुर्मू मलेरिया इंस्पेक्टर की नौकरी के बाद शिक्षक के रूप में सेवा दे रहे थे। शिक्षक की नौकरी भी छोड़ दी और राजनीतिक सफर की सफल शुरुआत की थी। उनके निधन पर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन, पूर्व मुख्यमंत्री और भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी, शिकारीपाड़ा के वर्तमान विधायक नलिन सोरेन व dumka विधायक बसंत सोरेन ने शोक प्रकट किया है। झारखंड में एक सौ इकहत्तर पदों पर वैकेंसी। झारखंड में एक सौ इकहत्तर पदों पर वैकेंसी निकली है। इसको लेकर Jharkhand rural health mission society के द्वारा नोटिस जारी किया गया। इच्छुक उम्मीदवार प्रकाशित नोटिफिकेशन को अच्छी तरह से पढ़े और आवेदन की प्रक्रिया को समय से पहले पूरा कर ले। बता दें, इन पदों के लिए एक सौ इकहत्तर पदों पर भर्ती को लेकर आवेदन मांगे गए हैं। इन पदों पर आवेदन करने के लिए उम्मीदवार की योग्यता पदों के अनुसार एमबीबीएस, पीजी डिप्लोमा, डिग्री आदि निर्धारित है। इन पदों पर उम्मीदवारों का चयन मेरिट के द्वारा होगा। इसके बारे में पूरी जानकारी के लिए नोटिस को पढ़े। इच्छुक और योग्य उम्मीदवार इन पदों पर 14 अगस्त 2023 तक आवेदन कर सकते हैं। इसके बाद आवेदन समाप्त हो जाएगा।
झारखंड में ई पॉस मशीन के नाम पर करोड़ों का किराया घोटाला। झारखंड में ई पॉस मशीन के किराए के नाम पर करोड़ों का किराया घोटाला सामने आया है। अब इसकी जांच शुरू कर दी गई है। ये बात भी सामने आ रही है कि सरकार ने इस मशीन के लिए जितना किराया दे दिया है, उससे भी कम पैसे में इन्हें खरीदा जा सकता था। यूँ तो इन मशीनों की अधिकतम कीमत लगभग 110 करोड़ रुपए ही है, लेकिन किराए पर लेने की वजह से सरकार इनके लिए करोड़ों रुपए का किराया चुका रही है। सरकार प्रति मशीन संबंधित एजेंसी को प्रति माह चौदह सौ चौहत्तर पॉइंट पाँच जीरो रुपये की दर से किराए का भुगतान करती है। बता दें, झारखंड के 24 जिले में संचालित सरकारी राशन की दुकानों पर चौवालीस हज़ार नौ सौ पचपन ई पोस्ट मशीनें लगी हुई है। पिछले सात वर्षों में इसका किराया पाँच सौ छप्पन करोड़ अस्सी लाख छत्तीस हज़ार तीन सौ नब्बे रुपये हो चुका है। भाजपा विधायक दल के नेता पर सस्पेंस बरकरार। झारखंड बीजेपी विधायक दल का नेता कौन होगा, इस पर सस्पेंस बरकरार है। गुरुवार शाम विधानसभा मानसून सत्र को लेकर भाजपा विधायक दल की हुई बैठक में एकमत नहीं होने की वजह से विधायक दल के नेता का चयन का मामला उलझता रहा। बैठक के दौरान बदले हुए माहौल को देखते हुए केंद्रीय पर्यवेक्षक के रूप में बैठक में शामिल भारत सरकार के मंत्री अश्विनी चौबे ने बंद कमरे में हर विधायकों से राय जानना की उचित समझा। भाजपा विधायकों ने बारी बारी से अश्विनी चौबे के सामने विधायक दल के नेता का नाम रखा। देर शाम तक भाजपा प्रदेश कार्यालय में विधायकों से राय जानने के बाद पूरी रिपोर्ट केंद्रीय नेतृत्व को भेजने का निर्णय लिया गया। पार्टी के मुख्य सचेतक विधायक बिरंची नारायण ने इसकी जानकारी देते हुए कहा कि केंद्रीय नेतृत्व के द्वारा जो फैसला लिया जाएगा उसे सभी स्वीकार करेंगे। मुख्यमंत्री आवास पर आईएनडीआईए विधायक दल की बैठक समाप्त। 28 जुलाई से झारखंड विधानसभा का मानसून सत्र शुरू हो रहा है। इस सत्र के लिए दिन भर राजनीतिक गतिविधियां तेज रही। दोपहर में कांग्रेस विधायक दल की बैठक के बाद शाम में मुख्यमंत्री आवास पर सत्ताधारी गठबंधन आईएनडीआईए विधायक दल की बैठक हुई। मुख्यमंत्री और नेता सदन हेमंत सोरेन की अध्यक्षता में हुई इस बैठक में कांग्रेस विधायक दल के नेता आलमगीर आलम, हेमंत मंत्रिमंडल के सभी मंत्री, कांग्रेस विधायक, झारखंड मुक्ति मोर्चा के विधायक शामिल हुए। सीपीआई माले के विधायक विनोद कुमार सिंह भी बैठक में शामिल रहे। इसके अलावा झारखंड मुक्ति मोर्चा के केंद्रीय महासचिव विनोद पांडे, केंद्रीय प्रवक्ता सुप्रियो भट्टाचार्य, प्रवक्ता मनोज पांडे, प्रवक्ता कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष राजेश ठाकुर ने भी बैठक में शिरकत की। बासुकीनाथ पूजा करने आए कांवड़ियों की गोली मारकर हत्या। झारखंड में हत्याओं का सिलसिला थमने का नाम नहीं ले रहा है। बुधवार को रांची में माकपा नेता सुभाष मुंडा की गोली मारकर हत्या के बाद गुरुवार को एक और कत्ल का मामला सामने आया है, जिसे dumka में अंजाम दिया गया, जहां जरमुंडी थाना क्षेत्र से महज 100 मीटर की दूरी पर वासुकीनाथ नंदी चौक के समीप गुरुवार की रात्रि 11:45 के करीब वासुकीनाथ पूजा अर्चना करने आए जमशेदपुर गौड़ बस्ती कृष्णा नगर मानगो के कांवड़िया 40 वर्षीय अमरनाथ सिंह की गोली मारकर अज्ञात अपराधियों ने हत्या कर दी। वारदात के वक्त अमरनाथ सिंह पूजा अर्चना करने के उपरांत अपने गांव के भतीजे मनीष कुमार के साथ था, जबकि अमरनाथ की पत्नी नेहा सिंह, चार बच्चे व परिवार के अन्य सदस्य बाजार में थे।
अमरनाथ गैंग के आठ बदमाश गिरफ्तार। झारखंड में पूर्वी सिंहभूम जिले के घाटशिला थाना क्षेत्र कापागोरा के एक ढाबे में साथी का जन्मदिन मना रहे बदमाशों का सामना गुरुवार देर रात पुलिस टीम से हो गया, जिससे वह भगदड़ मच गई। इस दौरान भागने के प्रयास में बदमाशों ने फायरिंग कर दी। इसके जवाब में पुलिस ने भी गोलियां चलाई, जिसमें एक बदमाश के पैर में गोली लग चुकी है। पुलिस ने घेरबंदी कर आठ बदमाशों को दबोच लिया। इसमें मानगो के अमरनाथ सिंह गिरोह के साजन मिश्रा, नीरज भगीना समेत अन्य शामिल हैं। दो कार, पिस्तौल और कारतूस भी पुलिस ने जब्त किया है। वैष्णो देवी, हरिद्वार व मथुरा जाना हुआ आसान। झारखंड से वैष्णो देवी, अमृतसर, हरिद्वार, आगरा व वृंदावन जाना आसान होगा। अब यात्रीगणों को उत्तर भारत में मौजूद धार्मिक दर्शन के लिए सीधी ट्रेन मिल सकेगी। तीर्थ स्थल और पर्यटन स्थलों पर लगातार बढ़ रही भीड़ के मद्देनजर आईआरसीटीसी ने विभिन्न रूटों पर स्पेशल ट्रेन चलाने की घोषणा की है। इसमें धनबाद, गोमो, कोडरमा, गया, पंडित दीनदयाल उपाध्याय जंक्शन के रास्ते दो अलग अलग रूटों की भारत गौरव ट्रेन चलेंगी। इस तरह दुर्गा पूजा की छुट्टियां इस बार राजस्थान में बीता सकते हैं। बता दें 20 अक्टूबर को Bharat Gaurav train royal Rajasthan tour पर ले जाएगी। ग्यारह रात और बारह दिनों की यात्रा बेहद यादगार होगी। घाटशिला में एनएच पर पुलिस और अपराधियों के बीच मुठभेड़। पूर्वी सिंहभूम जिले के घाटशिला थाना अंतर्गत कापगोड़ा एनएच अठारह स्थित भोलेनाथ ढाबा में गुरुवार देर शाम पुलिस और अपराधियों के बीच मुठभेड़ हुई। इस घटना में दो अपराधियों के घायल होने की भी सूचना है। वहीं पुलिस ने आठ अपराधियों को हिरासत में ले लिया है, जबकि कुछ अपराधी मौके से भागने में सफल रहे। हालांकि पुलिस ने इस मामले की पुष्टि नहीं की है और इस घटना के बारे में कुछ भी बताने से इनकार कर रही है। प्रत्यक्षदर्शियों के अनुसार पुलिस जैसे ही ढाबा में पहुंची, वैसे ही ढाबा में पार्टी मना रहे अपराधियों ने फायरिंग शुरू कर दी। जवाबी कार्रवाई करते हुए पुलिस ने भी फायरिंग की। पुलिस ने घटनास्थल से एक संदिग्ध कार भी बरामद की है और अपराधियों की बताई जा रही है। फुटबॉल और हॉकी की विजेता टीम को इक्कीस हजार मिलेंगे। विश्व आदिवासी दिवस के मौके पर झारखंड सरकार रांची जिला में दो दिवसीय जिला स्तरीय खेल गतिविधियों का आयोजन करा रही है। 9 और 10 अगस्त को फुटबॉल, हॉकी, तीरंदाजी और एथलेटिक्स प्रतियोगिता का आयोजन झारखंड खेलकूद एवं युवा कार्य निदेशालय और रांची जिला प्रशासन के संयुक्त तत्वावधान में होगा। इस प्रतियोगिता में फुटबॉल और हॉकी की विजेता टीम को इक्कीस हजार की पुरस्कार राशि दी जाएगी। इस योजना में किसी भी आयु सीमा का कोई भी खिलाड़ी भाग ले सकता है। सभी खेल संबंधित फेडरेशन के नियमानुसार आयोजित किए जाएंगे। झारखंड में तेजी से फैल रहा आई फ्लू इन्फेक्शन। झारखंड के कई जिलों में तेजी से कंजक्टिवाइटिस फैल रहा है। कई जिलों से इन दिनों इसके मामले लगातार आते ही जा रहे हैं। यह आंखों की बीमारी है जिसे आई फ्लू इन्फेक्शन भी कहा जाता है। यह एक संक्रामक बीमारी है और इस संक्रमण से पीड़ित व्यक्ति के संपर्क में आने से यह तेजी से फैलता है। संक्रमित व्यक्ति के आंखों को देखने यानी आई कॉन्ट्रैक्ट पर स्वस्थ व्यक्ति के आंखों में आंसू आने लगता है।
इस बीमारी से अधिकतर बच्चों को संक्रमित हो रहे हैं। Ranchi के सबसे बड़े अस्पताल रिम्स और सदर अस्पताल में इस बीमारी से संक्रमित मरीज काफ़ी संख्या में पहुंच रहे हैं। सहायक आचार्य बनने के लिए सात और नौ घंटे की परीक्षा। झारखंड में सहायक आचार्य बनने के लिए सात और नौ घंटे की परीक्षा देनी होगी। इंटरमीडिएट प्रशिक्षित सहायक आचार्य के लिए तीन पालियों में परीक्षा होगी। वहीं स्नातक प्रशिक्षित सहायक आचार्य के लिए चार पालियों में परीक्षा ली जाएगी। हालांकि सहायक अध्यापक, पारा शिक्षकों और गैर पारा शिक्षक अभ्यर्थी इसका विरोध कर रहे हैं। इसका आरोप है कि हाई स्कूल में हुई स्नातक प्रशिक्षित शिक्षकों की नियुक्ति में क्वालिफाइंग पेपर तीन घंटे के अलावा एक पेपर स्नातक का विषय तीन घंटे की परीक्षा ली जाती है। वहीं मिडिल स्कूल के शिक्षक के लिए तीन पेपर निर्धारित किए गए। हाई स्कूल के शिक्षकों के अनुपात में सहायक आचार्य का निर्धारित वेतन भी बहुत कम है। धन्यवाद।